दोस्तों, ये है Windows 10 की बूटेबल पेन ड्राइव और ये है एक एक सौ अट्ठाईस जीबी की SSD जिसके अंदर एक ट्रिक से Windows 10 का installation किया जा चुका है। इसको यूज़ करने के लिए आपके पास फिजिकल सिस्टम होना चाहिए जिसके अंदर आप इसे USB पोर्ट के ऊपर प्लग करेंगे, टेम्परेरी बूट मेन्यू या फिर बायोस को ओपन करेंगे, बूट प्रायोरिटी चेंज करेंगे और उसके बाद पेन ड्राइव से सिस्टम को बूट करवाएंगे। और बूट करवाने के बाद आपको स्टेप्स को फॉलो करते हुए हार्ड डिस्क के partition को क्रिएट करना होगा और साथ में फिर Windows का installation आपको करना होगा। इतना सब कुछ आपको करना होगा। लेकिन इस SSD को आप किसी भी सिस्टम के अंदर लगाएंगे तो Windows का installation सेकंड स्टेप से चालू हो जाएगा और इसके लिए आपको कोई बायोस के अंदर सेटिंग करने की जरूरत नहीं है और ना ही किसी तरह का partition क्रिएट करने की जरूरत होगी। सिंपल इस SSD को किसी भी सिस्टम के अंदर लगाइए और Windows का installation कंप्लीट कर लीजिए। और जो मैं ट्रिक आपको बताने वाला हूं उस ट्रिक की मदद से आप Windows 10 और Windows 11 का installation किसी भी SSD के अंदर कर सकते हैं, इसलिए अब बूटेबल पेन ड्राइव की जरूरत आपको नहीं है। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की TechnoBaazi शुरू करते हैं। तो दोस्तों, इस ट्रिक को यूज करने के लिए जरूरी है कि आप अपने SSD को USB पोर्ट के ऊपर कनेक्ट कीजिए। अगर आप 2.5 इंच की सेटा SSD का यूज कर रहे हैं तो आपको चाहिए होगा एक 2.5 इंच का एनक्लोजर जिसके अंदर आप अपनी SSD को फिट करें और उसे USB पोर्ट के ऊपर प्लग कर सकते हैं। या फिर आप चाहें तो सेटा टू USB 3.0 का कनेक्टर का भी यूज कर सकते हैं। या फिर आप एम डॉट टू सेटा या फिर M dot two N V M E S S D का यूज कर रहे हैं तो आप इस तरह के डुअल प्रोटोकॉल वाले एनक्लोजर का भी यूज कर सकते हैं। और इसके बाद आपको करना क्या होगा, अपने SSD को USB पोर्ट के ऊपर कनेक्ट करना होगा। दोस्तों, मैं यहाँ पर M dot two SATA SSD का यूज कर रहा हूँ और मैंने सिस्टम के USB पोर्ट के ऊपर एनक्लोजर के साथ उसे कनेक्ट कर दिया है। लेकिन अभी ये जो दिस पीसी के अंदर है वो SSD शो नहीं हो रही है। तो मुझे क्या करना होगा, दिस पीसी के ऊपर हम राइट क्लिक करेंगे, मैनेज के अंदर आएंगे और यहाँ पर हम आते हैं डिस्क मैनेजमेंट यूटिलिटी के अंदर और यहाँ पर आप देख सकते हैं ये हमारी जो SSD है ये बिल्कुल माउंट हो चुकी है। तो एक बार हम इसे जीपीटी partition के साथ इनिशियलाइजेशन पूरा कर लेते हैं इसका। ओके, इसके बाद इसे कर देते हैं हम क्लोज। इसके बाद आपको करना है ब्राउजर ओपन और ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको सर्च करना होगा हैसलियो। हैसलियो मेरा एक तरीके से फेवरेट ब्रांड बन चुका है क्योंकि इसने बहुत सारे ऐसे टूल्स प्रोवाइड करवाए हैं, बहुत ही ज़्यादा यूजफुल हैं और सबसे खास बात एब्सोल्युटली फ्री है। तो भैया मेरा तो फेवरेट है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको जाना है हैसलियो की वेबसाइट के ऊपर और यहाँ पर आपको मिलेगा Windows टू गो, इस पर आपको क्लिक करना है और विन टू USB जो टूल है इसका, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इसका फ्री एडिशन आप डाउनलोड कर सकते हैं। और Windows को इंस्टॉल करने के लिए आपको चाहिए होगी Windows 10 या Windows 11 के आईएसओ इमेज, जो कि आप माइक्रोसॉफ्ट के ऑफिशियल वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। वैसे आपको इस टूल के अंदर भी डाउनलोड के ऑप्शन मिल जाते हैं, वो कैसे काम करते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। डाउनलोड कंप्लीट हो जाने के बाद इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इसे अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर लीजिए। installation कंप्लीट हो जाने के बाद हैसलियो विन टू USB का आइकन आपके डेस्कटॉप के ऊपर आपको नजर आने लग जाएगा, ठीक है। इस पर आपको डबल क्लिक करके इसे ओपन करना है। USB कंट्रोल अगर अपेयर होता है तो सिंपल येस कर दीजिए और इजी यूएफआई की वेबसाइट ओपन हो जाती है, तो इसे हम एक बार कर देते हैं क्लोज। अब इसके बाद यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं, Windows to go USB, Win installation USB और बूटेबल विन पीई USB। तो हम यहाँ पर इसका पहला ऑप्शन ही यूज़ करेंगे, बाकी के दो ऑप्शन भी बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, लेकिन फिलहाल आज की वीडियो में सिर्फ यही वाला, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है। अब देखिए यहाँ पर आपको मिलता है सबसे पहले सेलेक्ट installation सोर्स। तो मैंने यहाँ पर ऑलरेडी Windows 10 को डाउनलोड कर रखा है, तो यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ पर आप चाहेंगे ब्राउज इमेज फाइल में। अगर आपने डाउनलोड नहीं कर रखी है, माइक्रोसॉफ्ट की साइट से भी आपको डाउनलोड करना नहीं आ रहा है, तो यहाँ पर भी आप Windows जो आईएसओ डाउनलोड Windows आईएसओ का ऑप्शन है इस पर क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि आपको कौन सी Windows डाउनलोड करनी है। बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, ठीक है। तो एक बार हम वापस से होम पर आ जाते हैं, Windows टू गो USB भी हम सेलेक्ट कर लेते हैं। इसके बाद हमें क्या करना है, सेलेक्ट installation सोर्स क्लिक करना है, ब्राउज में जाना है और डाउनलोड्स के अंदर मैंने रख रखी है मेरी Windows 10 की आईएसओ इमेज, डबल क्लिक करना है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाते हैं कि कौन सा एडिशन आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर आप सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे आपको ये ध्यान रखना है इसका जो फ्री एडिशन है दोस्तों उसके अंदर प्रो और एंटरप्राइज एडिशन सपोर्ट नहीं करता है। फ्री एडिशन के अंदर आप सिर्फ होम एडिशन को ही सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर होम को सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है destination drive. तो हम यहाँ पर ड्रॉप डाउन लिस्ट के अंदर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारी SSD हमें शो हो रही है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब देखिए partition scheme GPT for UEFI, अगर आपका सिस्टम MBR partition को ही सिर्फ सपोर्ट करता है तो यहाँ से आप simple MBR for BIOS select कर सकते हैं। UEFI बूटिंग को सपोर्ट करता है तो सिंपल आप यहाँ से GPT for UEFI भी रख सकते हैं, सिंपल सी चीज़ है। और इसके बाद installation जो मोड है दोस्तों ये आपको लेगेसी रहने देना है, ओके। बिटलॉकर का जो है दोस्तों ये भी पेड वर्जन की फैसिलिटी है, तो इसे भी आप फ्री वर्जन में यूज़ नहीं कर पाएंगे। सिंपल इसके बाद आपको करना क्या है, प्रोसीड वाले बटन के ऊपर क्लिक करना है। अब यहाँ पर आपको एक मैसेज आता है कि ये जो आपने ड्राइव सेलेक्ट की है ये फॉर्मेट हो जाएगी, सिंपल येस पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद Windows की आईएसओ से फाइल्स एक्सट्रैक्ट होकर के आपकी SSD के अंदर कॉपी होने लग जाती है दोस्तों, और इसके अंदर आपको थोड़ा बहुत टाइम लग सकता है, डिपेंड करता है कि आप 2.5 इंच की सेटा SSD का यूज़ कर रहे हैं या फिर NVMe का यूज़ कर रहे हैं और आपने कौन से पोर्ट पर उसे लगाया है। स्पीड इसी बात पे डिपेंड करती है। और अगर आपको लगता है कि आपको इस टास्क के अंदर बहुत ही ज़्यादा टाइम लगने वाला है तो यहाँ पर एक ऑप्शन दिया हुआ है shut down the computer when the operation is completed, आप इसे चेक कर सकते हैं और जब आपका ये टास्क कंप्लीट हो जाएगा तो आपका सिस्टम ऑटोमेटिक शट डाउन हो जाएगा। फिलहाल मैं इसे कर देता हूँ अनचेक। अब हमारे सामने मैसेज आ चुका है द ऑपरेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली, और इसके अंदर हमें टोटल 12 मिनट और 21 सेकंड का टाइम लगा है, ठीक है। ये सब कंप्लीट हो जाने के बाद सिंपल फिनिश कर दीजिए और बस इसके बाद USB पोर्ट से अपनी SSD को रिमूव कीजिए, किसी भी सिस्टम में इसे लगाइए और Windows का installation कंप्लीट कर लीजिए। सो सिंपल। हाँ, ड्राइवर्स और सॉफ्टवेयर डालना मत भूलना बाद में। और वीडियो को लाइक करने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए क्या अब बोलना पड़ेगा क्या यार, तुम भी ना। तो दोस्तों ऐसी अमेजिंग और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए don't forget to subscribe TechnoBaazi. मुलाकात होगी अगले वीडियो में। गुड बाय, जय हिंद।
कहाँ गई मेरी पेन ड्राइव यार, डेटा रखने के तो काम आ ही जाएगी। ओ ये रही, शुक्र है मिल गई।